Hello friends, welcome to crazy GkTrick. आज हम इस वीडियो में देखेंगे इंडिया ने रिसेंटली क्यों इन्वेस्टिगेशन चालू की है Anti Dumping Duty लगाने के लिए China, Taiwan और वियतनाम पर। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम इस वीडियो में देखेंगे ये क्या इशू है, उसके बाद हम देखेंगे क्या-क्या सेफगार्ड प्रोवाइड करता है WTO in the form of anti dumping duty और काउंटर वेलिंग ड्यूटी, और एंड में हम देखेंगे इंडिया ने क्या एक्शन लिया है। आइए सबसे पहले हम इस इशू को समझते हैं। इस इशू को समझने के लिए यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल देखते हैं। मान लीजिए दो कंट्री हैं ए और बी। यहाँ पर कंट्री बी एक्सपोर्ट कर रही है और कंट्री ए इंपोर्ट कर रही है। Country B for example mobiles को एक्सपोर्ट कर रही है और कंट्री ए मोबाइल का इंपोर्ट कर रही है कंट्री बी से। ये तो नॉर्मल इंपोर्ट एक्सपोर्ट हुआ, मगर प्रॉब्लम तब आती है जब कंट्री बी वही मोबाइल अपनी कंट्री में सौ रुपये का बेचती है और कंट्री ए में वही मोबाइल नब्बे रुपये का बेचती है। तो उसका ये मतलब है कि कंट्री बी जानबूझकर सस्ता दे रही है मोबाइल कंट्री ए को, जिससे कंट्री ए की जो डोमेस्टिक इंडस्ट्री है वो ग्रो ना कर पाए और उस पर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़े। फ्रेंड्स, इस प्रोसेस को ही बोला जाता है Dumping. Dumping मतलब जहां पर एक कंट्री दूसरी कंट्री को जानबूझकर सस्ता एक्सपोर्ट देती है। फ्रेंड्स, इसको रोकने के लिए आप Anti Dumping Duty लगा सकते हैं। इंडिया के केस में यही हुआ है। इंडिया की टाइल्स इंडस्ट्री का कहना है कि China, ताइवान और वियतनाम जानबूझकर सस्ता एक्सपोर्ट कर रही हैं टाइल्स का, जिसके कारण इंडिया की खुद की डोमेस्टिक टाइल्स इंडस्ट्रीज को आगे बढ़ने में दिक्कत जा रही है। आइए देखते हैं वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के तहत किस तरीके से कंट्रीज अपनी डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज को बचा सकती हैं और सेफगार्ड प्रोवाइड कर सकती हैं। यहाँ पर हम देखते हैं काउंटर वेलिंग ड्यूटी। फ्रेंड्स, आइए समझते हैं काउंटर वेलिंग ड्यूटी क्या होती है। मान लीजिए इंडिया और China के बीच इंपोर्ट एक्सपोर्ट चल रहा है और इंडिया China से टेलीविजन इंपोर्ट कर रही है, मगर इंडिया को पता चलता है कि China अपनी टेलीविजन इंडस्ट्री को इलेक्ट्रिसिटी पे सब्सिडी देता है, टैक्स एग्जम्पशंस देता है, लैंड सब्सिडी पे देता है, जिस वजह से वहाँ की टीवी इंडस्ट्री को टीवी मैन्युफैक्चर करने में कॉस्ट कम आती है, इसलिए इंडिया में वो सस्ती टीवी बेच पा रहे हैं। इस चीज़ को देखते हुए इंडिया अपनी डोमेस्टिक टीवी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री को बचाने के लिए काउंटर वेलिंग ड्यूटी लगा सकता है, जो डब्ल्यूटीओ के तहत एकदम लीगल है। और दूसरी चीज होती है Anti Dumping Duty, जिसको हम डिस्कस कर चुके हैं। फ्रेंड्स, इन दोनों तरीके से कंट्रीज अपनी डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज को प्रोटेक्ट कर सकती हैं against the unfair trade practices from different countries. आइए अब हम देखते हैं इंडिया किस तरीके से एक्शन लेने वाला है इस पूरे इशू पर। सबसे पहले यहाँ पर हम देखते हैं कि इंडिया की जो टाइल्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं, जैसे कि वेल्सपन इंडिया लिमिटेड, इन्होंने सबसे पहले ने पिटीशन रजिस्टर करी अगेंस्ट ताइवान, China और वियतनाम, जहां पर इन कंपनीज ने बोला कि ये कंट्रीज जानबूझकर स्पेसिफिकली वाइनल टाइल्स को डंप कर रही हैं इंडिया में।
फिर यहाँ पर इंडियन अथॉरिटीज ने इस इशू को रिजॉल्व करने के लिए Anti Dumping प्रोब यानी कि इन्वेस्टिगेशन चालू की। इंडिया में director general of trade remedies एक अथॉरिटी है अंडर मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स जो इन्वेस्टिगेट करती है ऐसे इश्यूज को। फ्रेंड्स, इंडिया ने पहले भी China पर और बाकी कंट्रीज पर Anti Dumping Duties लगाई हैं। रिसेंटली हमने देखा था इंडिया ने China के पांच आइटम्स पर पाँच साल के लिए Dumping Duty लगाई है। फ्रेंड्स, सिमिलरली इंडिया ने सऊदी अरेबिया, ईरान, ओमान पर भी Anti Dumping Duties लगाई है। फ्रेंड्स, इंडिया हो या कोई भी कंट्री हो, वो Anti Dumping Duty या काउंटर वेलिंग ड्यूटी तभी लगाता है जब उसकी डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज पर हार्म पहुंचता है। इस पर्टिकुलर केस में पहले director general of trade remedies investigate करेगा, उसके बाद अपनी रिपोर्ट सबमिट करेगा मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स को, फिर इंडिया यहाँ पर Anti Dumping Duty लगा सकता है। मगर फ्रेंड्स, यहाँ पर यह भी हो सकता है कि China, ताइवान और वियतनाम बोलें कि इंडिया ने जो Anti Dumping Duty लगाई है वो सही नहीं है। उसके बाद यहाँ पर डब्ल्यूटीओ की डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी के पास ये केस जाएगा और जो डिसीजन डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी लेगी उसको हर कंट्री को मानना पड़ता है। इस तरीके से डब्ल्यूटीओ इंश्योर करता है कि वर्ल्ड की कंट्रीज आपस में अच्छे से ट्रेड कर पाएं और ऑनेस्ट एंड फेयर प्रैक्टिसेस का पालन हो पूरे ट्रेड में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने देखा कि Anti Dumping Duty क्या होती है और इंडिया किस तरीके से अपनी डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज को बचाने के लिए समय-समय पर आगे आता है। फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखना तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स, मिलते हैं ऐसे ही किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। Till then, bye bye and take care.